आवाज़ लास्ट टॉपिक में था विषम संघवाद या एसिमेट्रिक फेडरलिज्म। कैसी लगी आपको? क्या करें? आपको ऐसा नहीं लगता उसको पढ़ने के बाद क्लास करने की कोई आवश्यकता नहीं है? ये सही बात है कि नहीं? अच्छा, जो बुक्स आपने इसके पहले, मतलब सच में आपने पढ़ी है कैसे पढ़ी है? तो मतलब अच्छा, वास्तविक तौर पे हमारी मेहनत सफल है या नहीं? अच्छा, दूसरी बात जो हमने कही थी, अब किसी और बुक से उसका कंपैरिजन आप कर सकते हैं? क्या कह रहे हैं? कौन सा? अच्छा, तो आपने दूसरों को बताया, व्हाट्सएप पे शेयर किया कि नहीं? क्या कह रहे हैं? क्या कह रहे हैं? अच्छा, एसिमेट्रिक फेडरलिज्म जो आपको बता दें। हाँ, तो विषम संघवाद में आपको याद दिला दें कि विषम संघवाद में जो विशेषताएँ हैं, हमने कल बता दिया था कि पांचवी यानी हमारे संघीय व्यवस्था में सारे राज्यों को एक समान हैसियत नहीं है। इसका मतलब है इस तरीके का अंतर हमने किया है। जैसे कि, और इसीलिए दिखता है कि भारतीय संघ में चाहे हमने कनाडा से बात ली है, लेकिन फिर भी आप देखेंगे जो पांचवी अनुसूची है, छठी अनुसूची है, इनका जो इम्पैक्ट है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का है। आप देखेंगे कि भारतीय संविधान में संघवाद कितना महत्वपूर्ण टॉपिक है। एक बात और इससे पता चलती है कि संघवाद के लिए पहला शेड्यूल फेडरलिज्म के लिए है, चौथा शेड्यूल फेडरलिज्म के लिए है, पांचवा छठा शेड्यूल, यानी संविधान में अगर बारह अनुसूचियां हैं तो उसमें चार तो केवल फेडरलिज्म के लिए दी गई हैं। इससे भी आप इस बात का महत्व समझ सकते हैं कि संविधान में संघवाद जैसे टॉपिक का महत्व कितना ज़्यादा है। अगर हम कुछ बात आपको याद दिला दें, सिक्स शेड्यूल की बात करें, फिफ्थ की बात करें, फिफ्थ का तो हम ज़्यादातर उल्लेख पंचायती राज में करते हैं, लेकिन अगर हम फिफ्थ शेड्यूल की बात कर दें, देखिए कैसे विषम संघवाद में एक एक चीज़ें, जैसे कि विषम संघवाद में किस तरीके से अच्छा ये बात हमेशा आप याद रखिएगा, जैसे कंपटीशन की जब भी कोई बुक लिखा जाता है, इसमें सबसे बड़ा चैलेंज हमारे पास ये होता है कि हम कितने संक्षेप में इसको लिखें। जानकारी रेफरेंसेस तुम्हारे पास बहुत होते हैं। तो इसीलिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हमेशा होता है, अगर बिलावजक चीज़ें आप पढ़ रहे हैं तो कोर आप गंवा देंगे। कई बार ये हर सेक्शन में इंपॉर्टेंट होता है, जो बात मैं क्लास में बोलता हूँ वो बात बुक में भी आपको दिखेगी। एकदम कोर सेक्शन आपका हमेशा साथ में रहेगा और एक एक चीज़ के चक्कर में कई कई बार पता चलता है कि हम कोर सेक्शन और एक ही चीज़ का इतना विस्तार कर दिया उसे मूल के रह गए, वो हमें कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत डिसएडवांटेज कर देता है। जैसे कई बार जब प्रोफेसर वगैरह से बात करती है तो वो कहते हैं कि भाई इतना संक्षेप में आप लोग कैसे लिख लेते हो? तो हमने कहा हमारे एग्जाम की रिक्वायरमेंट ऐसी है, हमारे एग्जाम की रिक्वायरमेंट ऐसी है, डेढ़ ही सौ शब्द में लिखना है हमें। ऑब्जेक्टिव एग्जाम में इतनी चीज़ें हैं कि उसको एक साथ सब इकट्ठा कर पाना मुश्किल होता है। तो फिफ्थ शेड्यूल, अगर हम पांचवीं अनुसूची की बात करें तो आप देखें किस तरीके से विषम, तो फिफ्थ शेड्यूल, अगर हम पांचवीं अनुसूची की बात करें तो आप देखें किस तरीके से विषम संघवाद का पहला एग्जाम्पल है। पांचवीं अनुसूची को हम कहते हैं शेड्यूल्ड एरिया, इसका जो नाम है अनुसूचित क्षेत्र, शेड्यूल्ड एरियाज। पांचवीं अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्र का प्रावधान किया गया है, शेड्यूल्ड एरियाज का प्रावधान किया गया है। अब सवाल है कि शेड्यूल्ड एरिया का मतलब क्या है? ये राष्ट्रपति के द्वारा बताया जाएगा कि which area is scheduled area. Scheduled area की घोषणा का अधिकार राष्ट्रपति को है और राष्ट्रपति इसके बारे में संबंधित राज्य के राज्यपाल से परामर्श कर सकता है। इसका मतलब है आप ज़्यादातर बातों में देखेंगे डॉक्टर अंबेडकर संविधान सभा में थे और उन्होंने भी माना कि हमारे यहाँ संविधान में संघ सरकार की शक्तियाँ ज़्यादा होनी चाहिए। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल आप देखेंगे, अनुसूचित जाति जनजाति के कल्याण के लिए सारी शक्तियाँ संघ सरकार के हाथों में हैं, यानी पिछड़े वर्गों के कल्याण के लिए संघ सरकार के हाथों में शक्तियाँ दी गई हैं। आप अगर अनुच्छेद 330 देखेंगे, 332, 334, यानी जहां अनुसूचित जाति जनजाति का लोकसभा में रिजर्वेशन है, वहां उनका जो विधानसभाओं में रिजर्वेशन है, अनुसूचित जाति जनजाति आयोग का प्रावधान किया गया है। ये सारी शक्तियां संघ सरकार के हाथों में दी गई हैं। और आप देखेंगे शेड्यूल्ड एरिया का मतलब होता है वो area which is dominated by scheduled tribes. अनुसूचित क्षेत्र का मतलब है ऐसा क्षेत्र जहां पे शेड्यूल्ड ट्राइब की आबादी ज़्यादा हो।
लेकिन शेड्यूल ट्राइब की आबादी ज़्यादा हो, लेकिन स्वाभाविक तौर पर इस शेड्यूल ट्राइब की आबादी और शेड्यूल्ड एरिया की घोषणा करने का अधिकार सीधा दिया गया है प्रेसिडेंट को, राष्ट्रपति को। भारत के किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार that is given to the president of India. तो फिर आप देखेंगे पूरे शेड्यूल्ड, आखिर में सवाल है कि शेड्यूल्ड एरिया ये घोषित करने का पर्पज क्या था। मान लीजिए कि एक रीजन, रीजन में शेड्यूल्ड एरिया हो गया, जैसे शेड्यूल्ड एरिया आपको कहाँ मिलेगा? झारखंड में आप जाइए, मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में, पूरा राज्य नहीं बल्कि राज्य का एक भाग जहाँ पे जनजातियों की आबादी ज़्यादा है उस एरिया को प्रेसिडेंट ने शेड्यूल्ड एरिया घोषित कर रखा है। और हमारे संविधान में यहाँ तक बात की गई है कि ऐसे राज्य जहाँ अनुसूचित जनजातियों की आबादी ज़्यादा है, जैसे खास तौर पे जिन राज्यों का उल्लेख संविधान में किया गया, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड, ऐसे, ऐसे राज्यों में एक मंत्री ऐसा होगा जो अनुसूचित जनजाति के मामलों का होगा। ये बात संविधान में लिखी गई है। There is special, यानी संघ में तो ऐसा प्रावधान नहीं किया गया है, लेकिन राज्यों की बात है कि ऐसे राज्य जिनमें राज्यों का नाम लिखा गया है कि वहाँ पे एक मंत्री ऐसा होगा, one minister will be there who will even administer the issues related to scheduled tribes. तो अब आप देखेंगे ठीक है शेड्यूल्ड एरिया बन गया, तो क्या इसमें भी चीफ मिनिस्टर होगा, इसमें भी गवर्नर होगा, तो बाकी चीज़ें तो और राज्यों से मिलती हैं। तो आखिर में इनको एडवांटेज क्या है कि क्या प्रेसिडेंट ने अगर किसी रीजन को शेड्यूल्ड एरिया घोषित कर दिया, इससे इनको कौन सा लाभ मिल जाएगा, कौन से फायदे हो जाएँगे। इसको दूसरे एलिमेंट से आप जोड़ के देखिए, ये बात ठीक है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी, राज्यपाल यहाँ पे होगा, और आप देखते हैं कि पहली बात तो what is specific in scheduled areas, क्योंकि यहाँ भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगा, यहाँ मंत्रिपरिषद होगी, यहाँ भी मंत्री होगा। इधर कुछ राज्यों में ट्राइबल मामलों का स्पेशल मंत्री होगा, हर राज्यों में नहीं। और माना जाता है कि भारत में लगभग 15 से 16 ऐसे राज्य हैं जहाँ शेड्यूल्ड एरिया प्रेसिडेंट ने नोटिफाई कर रखा है। अब सवाल है कि इन्हें फिर एसिमेट्रिक फेडरलिज्म क्या है, इनमें ऑटोनॉमी हमने क्या दी? ऑटोनॉमी हमने इस, इस तरीके से दी है कि पहला, शेड्यूल्ड एरिया में there is a special role of governor, राज्यपाल की विशेष शक्तियाँ हैं।
इस क्षेत्र में हमने we have provided special role of governor, हमने राज्यपाल को विशेष शक्तियाँ प्रदान की है। वैसे तो आप देखेंगे अगर पांचवीं अनुसूची छठी को हटा दीजिए तो there is a special role of governor in article 371। अनुच्छेद 371 के विभिन्न आर्टिकल में भी गवर्नर के स्पेशल रोल है। और वो बात है महाराष्ट्र के लिए, गुजरात के लिए, सिक्किम के लिए। तो आर्टिकल 371 के बहुत सारे प्रोविजंस में ऐसी बात की गई है, लेकिन फिफ्थ शेड्यूल में there is a special role for the governor. Governor के लिए स्पेशल रोल है, और स्पेशल रोल कैसे है कि वो अनुसूचित जनजाति क्षेत्र में, सॉरी अनुसूचित क्षेत्र में, अनुसूचित जनजाति नहीं, अनुसूचित क्षेत्र में संसद और विधानसभा के द्वारा निर्मित किसी भी विधि को लागू करने से प्रतिबंधित कर सकता है। इतना स्पेशल रोल गवर्नर को है। Even governor can restrict the application of law made by parliament and law made by the state assemblies. Governor के द्वारा अनुसूचित क्षेत्रों में लागू होने वाले संसदीय विधि अथवा विधानसभा के द्वारा निर्मित विधि को प्रतिबंधित किया जा सकता है या मॉडिफाई किया जा सकता है। प्रतिबंधित किया जा सकता है, मॉडिफाई किया जा सकता है। तो यहाँ पे, यहाँ पे हमें गवर्नर का भी स्पेशल रोल हमें मिल गया, हमें गवर्नर का भी स्पेशल रोल मिल गया। इस पॉइंट को हम गवर्नर के पावर्स में भी यूटिलाइज कर सकते हैं। तो हम आपको याद दिला दें, हर जगह एक, एक जगह पढ़ी गई चीज़ों को एप्लीकेशन सीधा हम दूसरी जगह कर देंगे। तो that is very important. जबकि आप देखेंगे अब एक, एक देखिए मसला एक फंसता है प्रीलिम्स एग्जाम में, ऑब्जेक्टिव एग्जाम में कैसे मसला फंसता है। अब मान लीजिए एक ऑब्जेक्टिव एग्जाम में कभी, इसलिए ज़्यादा पढ़ने से, मेंस का अप्रोच पढ़ने से प्रीलिम्स कई बार ख़राब होता है। कहाँ खराबी आती है हम आपको याद दिलाते हैं, कहाँ आपको सतर्क रहना है। अब मान लीजिए आपको स्टेटमेंट दिया गया कि संसद देश के लिए विनिर्माण की सर्वोच्च संस्था है, संसद पूरे भारत के लिए विधि का निर्माण कर सकती है, कथन सत्य है असत्य है तो आप सत्य ही मारेंगे। यद्यप there is a various exception of that. आप हमेशा याद रखिए exception is not a rule. और हमने एक जब पार्लियामेंट पढ़ा था तो पार्लियामेंट में ये भी पढ़ा था कि पार्लियामेंट हैड एक्स्ट्रा टेरिटोरियल कैपेसिटी, यानी हमारी संसद तो भारत के लिए विधि का निर्माण करेगी, विदेशों में रहने वाले भारतीयों के लिए भी विधि का निर्माण करेगी। तो अब ये कथन पढ़ने से कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इसे कहा भी जाता है more study more confusion, no study no confusion.
लेकिन हमें ज़्यादा पढ़ना है कंफ्यूजन नहीं करना है तो आपको याद दिला दें, ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं कि आप एक जगह वो पढ़ेंगे और पता चला कि फिर आपको दिमाग में ये भी आने लगा। प्रीलिम्स में ज़्यादा दिमाग लगाएँगे, उत्तर गलत करके चले आएँगे। दूसरा रूल आपको बता दें, प्रीलिम्स में मान लीजिए कोई सवाल नहीं आ रहा है, इंस्टेंटली दिमाग में आपको उत्तर आ गया पहला, कहीं कहीं पढ़े हुए हिडन में आ रहा है, इंसाइट आ रहा है, रिकॉल नहीं कर पा रहे हैं, जो इंस्टेंट पहला ऑप्शन आ गया उस पर कभी सोचिए मत, सोचेंगे गलत सही काट कर गलत टिक करके चले आएँगे। ये अगर आपने एग्जाम में कई बार ट्राई किया होगा, आजमा के इसको देख लीजिएगा। कुछ फंडामेंटल रूल होते हैं जो आपको भूलना नहीं है, इसलिए there is special role governor, क्योंकि आप ये बात जानते हैं अनुसूचित जनजाति का क्षेत्र निश्चित रूप में क्यों संसद और विधायिका के द्वारा निर्मित विधियों को मॉडिफाई करने का अधिकार गवर्नर को दिया गया है। कारण यह है, कारण यह है, अब जहां अनुसूचित जनजाति का क्षेत्र है, मान लीजिए कल के लिए पार्लियामेंट ने ये कानून बना दिया यूनिफॉर्म सिविल कोड, हम एग्जाम्पल आपको बताया ये पावर क्यों गवर्नर को दिया गया है कि संसद के द्वारा निर्मित विधि, राज्य विधानसभा के द्वारा निर्मित विधि, वो तभी अनुसूचित क्षेत्र में लागू होगा जब उसकी परमिशन मिल जाए। अब एक एग्जाम्पल आपको बता दें क्यों ऐसा किया गया है कि मान लीजिए कल के लिए पार्लियामेंट ने बना दिया uniform civil code. Uniform civil code का मतलब है कि एक पति का एक, एक, एक पत्नी की व्यवस्था, एक व्यक्ति एक ही महिला शादी कर पाएगा। जनजातियों में ऐसी प्रथा नहीं है। अब बताइए प्रॉब्लम आएगी नहीं आएगी? कल के लिए पार्लियामेंट ने लैंड एक्विजिशन एक्ट बना दिया, यहाँ प्रॉब्लम है क्योंकि जनजाति समाज ऐसा है, जनजाति समाज ऐसा है स्वाभाविक रूप में जहाँ पे जनजाति समाज ऐसा है जहाँ पे लैंड का पर्सनल अथॉरिटी होल्डिंग उन पे नहीं होती। जनजाति समाज जिस समाज पे लाखों वर्षों से रह रहे हैं, हजारों वर्षों से रह रहे हैं, उसका उनके पास रजिस्ट्रेशन नहीं है। और हमारा कानून ये जानता है कि भाई जिसके, जिसकी जमीन रजिस्टर्ड है उसका वो मालिक है। इसे लिखी पढ़ी गई बातें इनके लिए नहीं है, इसलिए जनजाति समाज को किसी भी जमीन से रिप्लेस करना बहुत ही आसान है। अब आप देखें कैसे हम चीज़ों को रिलेट करते हैं। हम आगे चल के सोशल मूवमेंट पढ़ेंगे, हमारे सिलेबस में सोशल मूवमेंट दिया गया है, और आप देखते हैं कि जीएस में है डेवलपमेंट एंड इकोनॉमिक ग्रोथ। आपको हम याद दिला दें, पोल साइंस का ऑप्शन इतना जबरदस्त तरीके से आपको जीएस में हेल्प करता है। सेकेंड पेपर की बात तो आप छोड़े, थर्ड पेपर, फोर्थ पेपर, हर जगह इसका रोल आ जाता है, क्योंकि हमारा विषय बड़ा डायनेमिक किस्म का है। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर आप देखेंगे कभी आपको इंटरनल सिक्योरिटी में माओवाद की समस्या का समाधान आ जाए और फिफ्थ शेड्यूल का उल्लेख आप नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब your approach is partial.
वही इंटरनल सिक्योरिटी का है। आपको एप्लीकेशन बड़ा स्ट्रांग होना चाहिए। एक पॉलिटी का इतना बड़ा इंटरेस्टिंग पार्ट इंटरनल सिक्योरिटी में सब जोड़ दीजिए। इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हमें सोशल मूवमेंट में इसको जोड़ना है, यहाँ से भी सोशल मूवमेंट को जोड़ना है। एग्जामिनर इस बात को बहुत देखता है और खासकर पोल साइंस का प्रोफेसर। अब देखिए, हमारे संविधान निर्माताओं ने कितनी बड़ी बात कही है और इसी से एक स्कॉलर कोट करें, कैसे हम इसको अब विषय का उत्तर कैसे बना लेंगे? अभी तक देखने में पैसा लगता है इसे जीएस का उत्तर है। एक खास बात याद रखिए, अब इसको हम थोड़ा सा थोड़ा सा सैद्धांतिक आधार दें, इस इंफॉर्मेशन को हम कॉन्सेप्चुअल बेस कैसे दे सकते हैं? लिखिए, कैसे कॉन्सेप्चुअल बेस दे सकते हैं? और फिर अभी इंफॉर्मेशन आपको बताएँगे। और जीएस का उत्तर आप देख लीजिएगा, विषय का उत्तर देख लीजिएगा, कॉन्सेप्चुअल ही होता है। और देखिए, यही पोल साइंस का पॉलिटी का अप्रोच लॉ के अप्रोच से फर्क कर जाता है। अब कोई लॉ का स्टूडेंट है, इस आर्टिकल किस क्लॉज में ये कहा गया, इस आर्टिकल, अरे हमें मतलब ही नहीं यार, क्लॉज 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 नहीं मतलब है हमें। हमें तो मतलब उसका सोशल इम्पैक्ट क्या हो रहा है, पॉलिटिकल इम्पैक्ट क्या हो रहा है। हम इसको डेमोक्रेसी से जोड़ेंगे, हम इसको सोशल जस्टिस से जोड़ेंगे। अब देखिए पॉलिटिकल अप्रोच आप समझिए, हम इसको सोशल जस्टिस से जोड़ेंगे, डेमोक्रेसी जोड़ेंगे, बजाय कि आर्टिकल में जोड़ने के बजाय, वो हमारा काम नहीं चलेगा। और फिर हम आपको बता दें, सोशल जस्टिस के सारे क्वेश्चंस आप देख लीजिए। अगर आपको अब मान लीजिए कोई सोशल पब्लिक पॉलिसी आ गई कि उज्ज्वला स्कीम पे एक शॉर्ट नोट्स लिखिए और सामाजिक न्याय, लोकतंत्र, समाजवाद, इन शब्दों का प्रयोग नहीं कर पाए, उज्ज्वला स्कीम क्या हो जाएगी कि एक हजार गैस मटी गई, यही लिखेंगे आप। यकीन मानिए दोस्तों, this is reason why political science is becoming such popular subject. अब कोई भी टॉपिक आप सोचिए, इर्द गिर्द इसके आता है सारी चीजें, बस रहते अप्लाई कर पाइए आप। कैसे अब जरा इसी बात कैसे सिद्धांति बनाई जाए। पहला पहला और इस इस सेंटेंस को हम और भी जगह यूज कर लेंगे, यहाँ भी यूज कर लेंगे, भाई स्कॉलर्स के तो हम जहां चाहे वहां यूज कर लें। तो पहला, नीरजा गोपाल, प्रोफेसर नीरजा गोपाल, प्रोफेसर नीरजा गोपाल का तर्क है कि भारतीय राज्य कल्याणकारी है। प्रोफेसर नीरजा गोपाल का तर्क है कि भारतीय राज्य कल्याणकारी है, भारतीय राज्य कल्याणकारी है, परंतु परंतु उदारीकरण के वर्तमान दौर में, Indian state is a welfare state, but in the present age of liberalization and privatization, परंतु उदारीकरण के वर्तमान दौर में, उदारीकरण के वर्तमान दौर में विकास के नाम पर, उदारीकरण के नाम पर, उदारीकरण के युग में विकास के नाम पर जनजाति समुदाय जनजाति समुदाय के हितों की उपेक्षा हो रही है। जनजाति समुदाय के हितों की उपेक्षा हो रही है। Even now we are even ignoring the interest of tribal community. क्योंकि अब देखिए, अब यही सवाल होता है, इसलिए सोशल मूवमेंट में ये मुद्दा आता है और विकास और डेवलपमेंट में ये इकोनॉमिक ग्रोथ में मुद्दा आता है। आखिर में डेमोक्रेसी में आप याद रखिए, अगर डेमोक्रेसी को, इस सिद्धांत को डेमोक्रेसी जोड़ के आप देखिए, यानी आप देखिए ट्राइबल कम्युनिटी कैसी है जिसको अधिकार के बारे में जानकारी नहीं है, संविधान के बारे में जानकारी नहीं है। और अब जरा सोच के देखिए, अभी भी हमारे समाज में जो ट्राइबल कम्युनिटी थी तो बहुत ही पिछड़ी रह गई। ट्राइबल कम्युनिटी का इतना ज़्यादा पिछड़ापन है कि सवाल है कि हमने हमने कहा कि हाईवे बनेगा, हाईवे में भी ये project of development for a few person, लेकिन हाईवे जिस ट्राइबल कम्युनिटी के सड़क से जा रहा, बीच से जा रहा है, उनकी सारी ज़मीन छीन गई। और वो ज़मीन छीनने में सरकार कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि लीगली उसका कोई मालिक ही नहीं है। समुदाय लोग रह रहे हैं, रहने को बड़ी आसानी से आप रिप्लेस कर सकते हैं। पहला, आप देखेंगे नर्मदा डैम बना, नर्मदा डैम बना तो पूरी आदिवासी कम्युनिटी को वहाँ से रिप्लेस करना पड़ा। अब डैम बन गया और what we are saying that this is a project of development, लेकिन सवाल है कि वहाँ लोगों को रिप्लेस किया गया और उनका रिहेबिलिटेशन तक नहीं हो पाया। तीसरा एग्जाम्पल अब देखिए, जो लोग रांची से होंगे, झारखंड से होंगे, रांची जहाँ पूरा कैपिटल बना है, this land was totally belong for the tribals. और वो ट्राइबल्स जो आज की लैंड कीमत आप शहरों में आप जानते हैं लैंड कीमत कितनी है, और आज जो अरबों करोड़ों की ज़मीन है वो मूलतः जनजातियों की थी, और वो जनजाति आज जो बहुत जगह पे ईंट के भट्टों पे मजदूर के रूप में काम कर रहे हैं। आपने 90% देखा यूपी में जो ईंट के भट्टों पे काम मजदूर करते हैं वो रांची से आए हुए हैं, दे the tribals. तो सवाल है कि विकास किसका हुआ, विकास किसका हुआ? और जब हम बड़े बड़े स्लोगन देते हैं सामाजिक न्याय, ये सब विकास, रिजर्वेशन, तो सवाल ये कि रिजर्वेशन आप बाद में दीजिएगा, पहले तो आप उनको आवास तो दे दीजिए, भोजन दे दीजिए, शिक्षा दे दीजिए। हमारा आज एक भी समुदाय है जो इन मूलभूत आवश्यकताओं से वंचित है।
जनजाति समुदाय, आप देखेंगे, और उसी जनजाति समुदाय में एक एक से समुदाय ऐसे हैं जो आज भी चूहे और बिल्ली के पे चूहा खाते हैं, सांप खाते हैं, और हमको लगता है कि हम सामाजिक न्याय और बड़े लोकतंत्र के आयोजन में रुके हुए हैं। Lok Sabha election is not a bad in itself, election is better for democracy, election is necessary, but holding election is not a sufficient condition for running a successful democracy. केवल चुनाव करा जाना लोकतंत्र का मूल मर्म थोड़े होता है, इस परिप्रेक्ष्य में देखना है। अब आप देखिए संविधान निर्माताओं का दृष्टिकोण कितना बड़ा था, इसलिए इसी के साथ आप देखिए ट्राइबल कमीशन, अब आप तुरंत आपका ध्यान जाना चाहिए, अनुसूचित जनजाति आयोग, ये चीजें प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी। बजाय जो हम आर्टिकल के पीछे पड़े रहते हैं, हमारे संविधान में इतनी इतनी अच्छी अच्छी बातें लिखी गई हैं कि ट्राइबल कमीशन, इसलिए हमने ट्राइबल कमीशन बनाया, लेकिन सवाल है फिफ्थ शेड्यूल आगे बढ़ाया। अब इसको अगर लोकतंत्र से आप जोड़ के देखिए, डॉक्टर अंबेडकर ने क्या कहा था, अगला पॉइंट, डॉक्टर अंबेडकर ने डॉक्टर अंबेडकर ने अनुसूचित जातियों और जनजातियों के हितों के संरक्षण पर अत्यधिक बल दिया। He always emphasized over the protection of interest of scheduled castes and scheduled tribes. Doctor Ambedkar ने अनुसूचित जातियों जनजातियों के हितों के संरक्षण पर अत्यधिक बल दिया और उनके अनुसार उनके अनुसार लोकतंत्र में लोकतंत्र में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण लोकतंत्र में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण पर विशेष बल होना चाहिए। लोकतंत्र में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण पर विशेष बल होना चाहिए। We should emphasize over the development of minorities in democracy. और आप याद रखिए, अनुसूचित जाति जनजाति के लोग भी अल्पसंख्यक ही हैं और जनजातीय समुदाय के लोग तो अल्प शेड्यूल्ड एरिया का मतलब है। अब आप देखेंगे जो अब आपको पीटी में जो चीज़ें डेमोग्राफी का सवाल, किस राज्य में अनुसूचित जनजाति की आबादी का परसेंटेज सबसे ज़्यादा है, किस राज्य में अनुसूचित जनजातियों की संख्या सबसे ज़्यादा है? परसेंटेज अलग होता है, संख्या अलग होती है। हो सकता है कहीं संख्या ज़्यादा हो, परसेंटेज कम हो। इसका सीधा सा मतलब है, ये भी चीज़ें अपने आप में बड़ी इंपॉर्टेंस की होती हैं। डेमोग्राफी का सवाल बहुत इंपॉर्टेंट अपने आप में होता है। इस वजह से ये माना जाता है अनुसूचित जनजातियों के हितों के संरक्षण का विशेष प्रावधान किया गया है। इसलिए democracy, community and differences, democracy and diversity. और इसी को हमने कल बताया था, एमपी सिंह ने क्या कहा था कि we have try to accommodate the ethnic diversities of India. अगर हमारा संघवाद है तो संघवाद क्या हो? एथनिक फेडरलिज्म, कि बहुत सारे भाषाई समूह, जाति समूह, धार्मिक समूह, सबके समायोजन की बात ये संविधान करता है। इसलिए फिफ्थ शेड्यूल की इंपॉर्टेंट है। फिर एक फैक्ट पर आ जाए, फिफ्थ शेड्यूल पे फिर आ जाए तो आप कहेंगे ठीक है, गवर्नर को स्पेशल पावर दे दिया गया। इसका मतलब है, इसका मतलब ये होता है कि हम जनजातियों के सांस्कृतिक अधिकारों के, भूमिक अधिकारों के, उनके लोकतांत्रिक अधिकारों का विशेष संरक्षण करेंगे। That is vision of our constitution. ये हमारे संविधान की का मूल मर्म है। लेकिन जरा दूसरे पहलू पे भी जाके देखें, संविधान हमारा प्रोविजन करता है कि आखिर में और ये फिफ्थ शेड्यूल इनकी रक्षा कैसे करेगा, तो there is a provision of tribal council. जनजाति परिषदों का प्रावधान किया गया है फिफ्थ शेड्यूल में कि there is a provision of tribal council, जनजाति परिषद, जनजाति परिषदों का प्रावधान किया गया है। और इस जनजाति परिषद में जो 20 सदस्य होंगे, there may be 20 members in the tribals council, 20 सदस्य होंगे और इन 20 सदस्यों में राज्य विधानसभा के सदस्य शामिल होंगे। तो 20 members means all the members of legislative assembly will be the part of the tribal council. 20 सदस्यों में जनजाति परिषद के सदस्य यानी विधानसभा के मेंबर होंगे, जो उस राज्य में विधानसभा के मेंबर हैं और जनजाति समुदाय के हैं, वो 20 मेंबर में होंगे, जिसमें three fourth will be elected, three fourth will be elected या three fourth will be come from the member of legislative assemblies और MLAs from tribal communities. तीन चौथाई उसमें से उस राज्य के विधानसभा सदस्य के रूप में आएँगे जो जनजाति समुदाय से होंगे, जो ट्राइबल कम्युनिटी से होंगे। बाकी को गवर्नर नॉमिनेट करेगा, बाकी गवर्नर नॉमिनेट करेगा।
तो तीन चौथाई सदस्य में विधानसभा सदस्य होंगे, जो उस राज्य विधानसभा के हैं, और बाकी गवर्नर नॉमिनेट करेगा। और जो ये थ्री फोर्थ मेंबर्स होंगे, जो ये बाकायदा तीन चौथाई सदस्य हैं, वो निर्वाचित होंगे। और अब मान लीजिए जनजातीय परिषद से मिलकर बनेंगी, गवर्नर कुछ लोगों को नॉमिनेट करेगा तो निश्चित तौर पर गवर्नर अगर नॉमिनेट करेगा तो ऐसे ही लोग होंगे जनजातीय समुदाय के हितों से संबंधित होंगे। तो अब ऐसे लोगों से इनका मूल काम क्या होगा कि ट्राइबल यानी जनजातीय समुदाय की भलाई के लिए एक तरीके से ये ट्राइबल काउंसिल है या एक तरीके से पैरेलल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, एक समानांतर काम करने वाली विधायिका है, एक समानांतर विधायिका कर लीजिए, एक समानांतर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कर लीजिए। इसका मतलब परिषद क्या करेगी? परिषद के काम तो संविधान में नहीं लिखे गए हैं, लेकिन स्वाभाविक तौर पे अगर मान लीजिए कोई विधानसभा अधिनियम का निर्माण, बिल का निर्माण करना चाहती है, then advice will be taken from the council. जनजातीय समुदाय कल्याण की कोई बात की जा रही है, then advice will be taken from the council. तो हर मामले में परिषद से विचार किया जाएगा, परिषद से सहायता ली जाएगी, जिससे हम जनजातीय समुदाय का कल्याण कर पाएँ। तो ये है फिफ्थ शेड्यूल। यदि आप देखेंगे अभी फिफ्थ शेड्यूल में जो पंचायती राज के साथ भी हम पढ़ते हैं, फिफ्थ शेड्यूल में जब हम अब जरा इसको सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट जोड़ के देखिए, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट हम अलग आपको बताएँगे, और सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के साथ जोड़ के जब देखिए, इसका मतलब है कि फिफ्थ शेड्यूल हमने बनाया और ये हमने कह दिया कि संसद कभी भी इसमें परिवर्तन कर सकती है, इसमें संशोधन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। लेकिन जब पंचायती राज का प्रयोग हमने किया, अब जरा इसको फिफ्थ शेड्यूल से पंचायती राज को जोड़ के देखें, यदि पंचायती राज हम अलग से पढ़ेंगे, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट क्या है, अब देखेंगे सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट कैसे फिफ्थ शेड्यूल का संबंध सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट से होता है। जब पंचायती राज को संविधान का भाग बनाया गया, when the entire provision of Panchayati Raj was incorporated in the constitution, जब पंचायती राज को संविधान का भाग बनाया गया तो जो महत्वपूर्ण बात यह है कि ये कह दिया गया कि पंचायती राज जनजाति क्षेत्रों पे लागू नहीं होगा, शेड्यूल्ड एरिया अनुसूचित क्षेत्रों पे, सॉरी अनुसूचित क्षेत्रों के लिए पंचायती राज लागू नहीं होगा। लेकिन तिहत्तरवें संविधान संशोधन में यह भी कहा गया इसे अनुसूचित क्षेत्रों में लागू किया जा सकता है provided that if parliament passes an act.
इसका मतलब यह हो गया कि पंचायती राज लागू कहाँ कहाँ होगा, ये बात बता दी गई। पंचायती राज कहाँ कहाँ लागू नहीं होगा एक्सेप्शन है, और एक्सेप्शन में बाकी पंचायती राज में आपको बता देंगे कि उसमें एक एक्सेप्शन था कि Panchayati Raj provision will not be implemented in the scheduled areas. इसका मतलब पूरे राज्य में लागू होगा, लेकिन उस राज्य में जो शेड्यूल्ड एरिया होगा, जो शेड्यूल्ड एरिया राष्ट्रपति नोटिफाई करेगा, भारत की सरकार गजट में प्रकाशित करेगा, उसमें ये प्रोविजन पंचायती राज का लागू नहीं होगा। लेकिन अगर उसमें लागू करना चाहें, there is no need of further amendment. अगर हम लागू करना चाहें तो उसमें अलग संविधान संशोधन की आवश्यकता क्यों नहीं होगी? क्योंकि साथ में ये लिख दिया गया है कि इसे यानी पंचायती राज को शेड्यूल्ड एरियाज में लागू किया जाए, लागू न किया जाए, that responsibility belong to the parliament. ये संसद तय करेगी। और संसद ने दिलीप सिंह भूरिया एक तरीके से कमेटी बनाई और 1996 में पार्लियामेंट had decided to extend the Panchayati Raj in scheduled areas. 1996 में पार्लियामेंट ने डिसाइड कर लिया कि अब हम पंचायती राज को शेड्यूल्ड एरियाज में लगाएँगे। तो सवाल है कि उस समय क्यों नहीं किया गया था? 92 में जब पंचायती राज आया तो उस समय क्यों नहीं किया गया? और आपने बहुत फेमसली सुन रखा होगा, Panchayati extension in scheduled areas. तो फिर क्या हुआ? पेसा, that was in 96, parliament ने एक्ट बना लिया। ये बात स्पष्ट है कि पंचायती राज तो संविधान संशोधन से आया, लेकिन पंचायती राज शेड्यूल्ड एरिया में कैसे आया? पार्लियामेंट्री एक्ट से। वो क्यों आया? क्योंकि संविधान में लिखा गया है कि whenever we want to extend the Panchayati Raj in the scheduled areas, there is no need of the amending constitution, but power belong to the parliament. तो पार्लियामेंट ऐसा कर लेगी। तो सवाल आप पूछेंगे कि आखिर में हमने पंचायतों में पंचायतों में ये आखिर में पहले क्यों नहीं किया, बाद में कैसे कर लिया? तो आप याद रखिए, पहले शेड्यूल्ड एरिया में हमने पंचायत नहीं लगाया था क्योंकि हमको ऐसा लगता था कि पंचायत एक स्थानीय शासन का स्वरूप होगा, तो हो सकता है कोई ग्राम प्रधान हो जाए और ग्राम प्रधान होशियारी करके जनजातियों के हितों का खात्मा कर दे। और आप संविधान सभा के डिबेट्स आप सुनिए तो निश्चित तौर पर गांधी और नेहरू के भी, गांधी और गांधीवादियों के बीच में और डॉक्टर अंबेडकर के बीच में एक बड़ा मतभेद ये था। गांधीवादी चाहते थे कि हमारे प्रशासन के केंद्र में क्या होना चाहिए? गाँव। डॉक्टर अंबेडकर गाँव से चिढ़ते थे। डॉक्टर अंबेडकर कहना था कि नहीं, गाँव तो बिल्कुल होने नहीं चाहिए, गाँव तो अज्ञानता, उदासीनता और पिछड़ेपन के बिल्कुल अड्डे हैं।
अगर हमें भारत का विकास करना है तो निश्चित तौर पर हमारा ध्यान शहरों पे होना चाहिए। यही सोच के हमने गाँव गाँव ग्रामीण क्षेत्र में पंचायतों को लागू नहीं किया, क्योंकि हमें लगता था कि whenever we are going to implement Panchayati Raj in village तो स्थानीय कुछ प्रभावशाली लोगों का पूरे समुदाय पे नियंत्रण हो जाएगा, जो हो सकता है उस समुदाय के लिए फायदेमंद न हो। लेकिन आप देखेंगे why decentralization is very important, why there is no option of decentralization, why there is no substitute of decentralization, विकेंद्रीकरण का कोई विकल्प क्यों नहीं होता। जरा आप अगर ध्यान से आप देखेंगे, 92 में पंचायती राज लगा पहला, 92 में उदारीकरण निजीकरण आया दूसरा, और ये बात आप जानते हैं, उसी के बाद माओवाद ने अलग तरीके से भारत में जन्म लिया तीसरा। भाई माओवाद की हिस्ट्री आप देखिए, माओवाद it was emerge in West Bengal, और माओवाद पश्चिम बंगाल में होता हुआ बिहार, तेलंगाना और आंध्रा में चला जाएगा, that was beyond imagination. क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि 90 के बाद लिबरलाइजेशन की पॉलिसी आई, उदारीकरण की पॉलिसी आई, तो कहा जाता है कि आदिवासियों की जल, जंगल और जमीन, अनुसूचित जनजातियों को आम भाषा में क्या कहा जाता है? आदिवासी, वनवासी। शेड्यूल ट्राइब्स तो संवैधानिक भाषा है, तो आदिवासियों के जल, जंगल और जमीन पे कब्जा किया गया। और आप देखेंगे, अब, अब फिर से डेमोक्रेसी जोड़ के देखिए, डेमोक्रेसी में आपको क्या चाहिए? वोटिंग राइट चाहिए या एम्प्लॉयमेंट भी चाहिए? वोटिंग राइट चाहिए या जमीन भी चाहिए? वोटिंग राइट चाहिए या जल और आपके जंगल का मतलब क्या है? ट्राइबल कम्युनिटी अपनी आजीविका के लिए किस पर निर्भर होती है? जंगलों पे। उसी से बांस काट लिया, हैंडीक्राफ्ट का सामान बना लिया। तो अब आप देखेंगे what is the extended meaning of democracy. Our democracy not merely a vote centric democracy. मतदान करना अगर लोकतंत्र का मूल मायने होता, पार्टी बना लेना। अब बताइए, जनजातीय समुदाय पार्टी बना लेगा? वो तो उसको अवेयरनेस नहीं इतना। और क्या अपना दबाव समूह बना लेगा, प्रेशर ग्रुप बना लेगा? पार्टी और प्रेशर ग्रुप हमें अलग से पढ़ना है, लेकिन हमारी जगह यूज तो करेंगे ही। तो पार्टी बना नहीं सकता, प्रेशर ग्रुप बना नहीं सकता। इसलिए स्वाभाविक रूप में सोशल मूवमेंट को आगे किया गया और ये माना गया कि नहीं, जनजाति समुदाय को ज़्यादा अधिकार देने की आवश्यकता है, because tribal council कहीं कहीं विफल हो पा रही है। भाई ट्राइबल काउंसिल ने कहाँ बना दिया? That will be in state capital पहला, और that will be comprise of the M L S. M L A का मतलब मोहन लाल अग्रवाल नहीं, member of legislative assembly, M L A. तो स्वाभाविक रूप में तो वो अब जनजाति, जनजा अब लोगों को लगा कि नहीं नहीं, जब तक पावर डिसेंट्रलाइज नहीं होगी तब तक जनजाति समुदाय में भी पार्टिसिपेशन नहीं बढ़ेगा।
उसमें अवेयरनेस नहीं बढ़ेगी। और अगर आप देखेंगे डेवलपमेंट डेवलपमेंट हो रहा है इंपॉर्टेंट है, लेकिन किसके लिए हो रहा है, किसके द्वारा हो रहा है that is equally important इसीलिए हमने पंचायतों को एक्सटेंड कर दिया जनजातीय क्षेत्रों में, अनुसूचित क्षेत्रों में, और पेशा का प्रावधान कर दिया। तो पेशा के प्रावधान में है क्या लिखने की बात जो है? पेशा के निर्माण के द्वारा, पेशा के निर्माण के द्वारा पंचायती एक्सटेंशन शेड्यूल्ड एरियाज, पेशा का फुल फॉर्म है Panchayati Panchayati extension in scheduled areas. PESA के निर्माण के द्वारा संघवाद में विकेंद्रीकरण को बढ़ावा दिया गया। विकेंद्रीकरण underline, these the key terms. Even decentralization became powerful due to PESA. Panchayati Raj के द्वारा विकेंद्रीकरण को प्रभावशाली बनाया गया, विकेंद्रीकरण को प्रभावशाली बनाया गया और लोकतंत्र को लोकतंत्र को मतदान केंद्रित के बजाय सहभागी बनाने का प्रयास किया गया। मतदान केंद्रित अंडरलाइन, सहभागी underline. It means democracy was no longer a vote-centric democracy, but it became participative, vote-centric underline and participative underline.
वोट सेंट्रिक अंडरलाइन और पार्टिसिपेटिव अंडरलाइन। अब देखिए, फिर हमने सिद्धांत को जोड़ दिया, संकल्पना को जोड़ दिया कि अब लोकतंत्र का, जैसे कि अभी लोग चुनाव होने वाला है तो voting is essential feature of a democracy. लेकिन सच मानिए पार्टिसिपेटिव डेमोक्रेसी क्या है कि जब हम सरकार के डेवलपमेंट में पार्टिसिपेशन करें, अपने ग्राम के विकास में पार्टिसिपेशन करें, और नीतियाँ कैसी होंगी, डैम कैसे बनेंगे, that participation is very important in democracy. तो पार्टिसिपेशन होना चाहिए। और आपने देखा इसलिए प्राइम मिनिस्टर्स ने कहा कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, अभी उसके साथ क्या जोड़ने की जरूरत है, फोर्थ पी, पीपल्स पार्टिसिपेशन। और डेमोक्रेसी का फंडामेंटल प्रिंसिपल आप जानते हैं कि पावर लाइज इन पीपल। अगर शक्ति जनता में निहित होती है, टैक्स पेयर का पैसा है, जनता में शासन है, तो निश्चित तौर पर है कि until and unless they are not participating in the governance, the governance can be effective. इसीलिए पेसा का पूरा प्रावधान लाया गया। और पेसा के प्रावधान के लिए फिर आप देखेंगे उसके लिए अलग हमने पूरे हिंदुस्तान में पंचायत राज अलग तरीके से चलता है, पेसा के अंतर्गत जनजातीय क्षेत्रों में अलग तरीके से चलता है पंचायती राज। पंचायती राज को हमने मॉडिफाई किया जनजातीय क्षेत्रों में लागू करने के लिए, जैसे डिसेंट्रलाइजेशन के नाम पर एक तो डिसेंट्रलाइजेशन हो, डिसेंट्रलाइजेशन हो, और आज आप देखेंगे डिसेंट्रलाइजेशन कितना ज़्यादा महत्व, जैसे पुलिस में कम्युनिटी पुलिसिंग का विचार आगे बढ़ रहा है। कम्युनिटी पुलिसिंग का मतलब जिनको भी नक्सली क्षेत्रों में तैनात किया गया है, जिनको नक्सली क्षेत्रों में तैनात किया गया है, उनको अधिकारियों को यह बताया जाता है कि अब स्कूल में जाके बच्चों से इंटरेक्ट करिए, स्कूल में मेला लगाइए, कोई त्यौहार हो जाए तो कुछ काम करिए, और हो सके तो ट्राइबल एरिया में आप खुद ही स्कूल चलाइए। क्यों ऐसा होना चाहिए? क्योंकि जनजाति समुदाय राज्य पे अविश्वास करता है, वर्दी को देखकर डरता है वो, वो वर्दी को अपना संरक्षक मानता है कि अपने लिए शोषक मानता है। Then our government is colonial और वेलफेयर। बहुत बड़ी बात है ये। अंग्रेजों के ज़माने के जेलर से हम डरते थे, और मास्टर अगर सर्वेंट से डर रहा है तो there is something wrong in democracy, कुछ तो गड़बड़ है। इसलिए इसकी बहुत आवश्यकता है। अब देखिए इसकी बड़ी आवश्यकता है। तो अगला पॉइंट, पेसा के द्वारा, पेसा के द्वारा जनजाति समुदाय को, पेसा के द्वारा जनजाति समुदाय को जल, जंगल और जमीन पर, पेसा के द्वारा जनजाति समुदाय को जल, जंगल और जमीन पर स्वामित्व प्रदान किया गया।
कि we have recognise the tribals ownership over land, forest and water. और अब आपने देखा होगा, इसलिए अब देखिए, अब पॉलिटी के लिए कितने कितने महत्वपूर्ण चीज़ है। फॉरेस्ट ड्वेलर्स एक्ट ये हमने 2008 में बनाया, एंड that is because ये आपके प्रीलिम्स का अधिकार संबंधी मुद्दे। एक बात आप याद रखिए, आप अगर प्रशासक होंगे तो आपसे किसकी सेवा की अपेक्षा की जाती है? अधिकार संबंधी मुद्दे में। अब अधिकार संबंधी मुद्दे में गलत तरीका क्या है? हम केवल फंडामेंटल राइट के आर्टिकल के पीछे सर खपा रहे हैं, इस आर्टिकल का ये क्लॉज, इस आर्टिकल का, अरे वो सरसरी निगाह से पढ़ लीजिए, उतना पर्याप्त है फंडामेंटल राइट्स। बाकी एप्लीकेशन पे आइए अब कि फॉरेस्ट ड्वेलर्स एक्ट कैसा हो रहा है, आखिर हम अधिकार के लिए हम क्या क्या लोगों को, महिलाओं को अधिकार कैसे दे रहे हैं, वुमेन्स कमीशन कैसे काम कर रहा है, ये फंडामेंटल राइट्स में रटे हुए हैं, अब एग्जामिनर जान गया है कि आप रट के आ रहे हैं। और इसलिए हमने इसको सिंप्लीफाई कर दिया है। अपने किताब में देखा, विधि के समक्ष समानता और विधि का समान संरक्षण, समझ में आ गया? कुछ समझाने की बात है उसमें। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, विधि की उचित प्रक्रिया, कुछ अतिरिक्त उसमें देखने की आवश्यकता है, आप देख लीजिएगा उसको। ये पढ़ने का तरीका होता है, आपका एप्लीकेशन बहुत ध्यान होना चाहिए, पूरा पूरा आपके एग्जाम का ओरिएंटेशन एप्लीकेशन पे, एप्लीकेशन बात हम देखते नहीं। इस वजह से राइट संबंधी इशू बड़ी इंपॉर्टेंस है। तो आप देखें फॉरेस्ट ड्वेलर्स एक्ट हमने क्या बनाया, अब आप देखें कैसे समानांतर चीजें चली। एक तरफ तो हमें जनजातियों के हितों की रक्षा है, फिर हमने क्या कहा, टाइगर्स जोन बना दिया हमने। भाई सवाल यह है कि दिल्ली में बैठे बैठे में बड़े टाइगर के प्रति मोह उत्पन्न होते रहते हैं, जंगलों में जाके देखिए, preservation of tiger is better for the wild life, ये सच बात है। बाघ बचेगा तो वन्य जीव बचेंगे, पूरा जंगल बचेगा, ये सच बात है। लेकिन दोस्तों मानव की तुम अपेक्षा नहीं कर सकते डेमोक्रेसी में, वो भी तुम, और सच पूछिए, हाशिए पर रहने वाले लोगों को जब तक उत्थान नहीं होगा तो फिर वो डेमोक्रेसी सही डेमोक्रेसी होगी भी नहीं। The most important contribution of democracy to empowering the people who are marginalised. तो हमने क्या किया, जल जंगल जमीन, और यही तो माओवादियों का नारा है कि जल जंगल जमीन पे हमें नियंत्रण चाहिए, क्योंकि वोटिंग राइट हमें नहीं चाहिए। वोटिंग राइट देकर आपने हमारे अधिकार छीन लिए, हमारे सब संपत्तियाँ छीन ली, आपने ऐसे ऐसे कानून बना दिए कि वो तो हमारे लिए। तो सवाल है कि जनजातीय समुदाय के लिए क्या ब्रिटिश सरकार और क्या भारतीय सरकार, तंत्र बदलेगा या लोक को बदलना पड़ेगा? लोग बदलना पड़ेगा। अगला पॉइंट, इसलिए गांधी ने कहा था स्वराज्य चाहिए। अगला पॉइंट, और पंचायती राज को, पंचायती राज को अनुसूचित क्षेत्रों में प्रभावी रूप में क्रियान्वित करने के लिए For effective implementation of Panchayati Raj in schedule areas, Panchayati Raj को अनुसूचित क्षेत्र में प्रभावी रूप में क्रियान्वित करने के लिए ग्राम सभा को विशेष महत्व दिया गया। और ये एक्सप्लेन हम पंचायती राज में कर दें, ग्राम सभा का मतलब क्या होता है। Gram Sabha is given a central role in PESA. ग्राम सभा को प्रभावी महत्व दिया गया और, और यह प्रावधान किया गया कि सरपंच अनुसूचित जनजाति समुदाय का ही व्यक्ति होगा। ग्राम सभा का सरपंच अनुसूचित जनजाति समुदाय का ही व्यक्ति होगा, अनुसूचित जनजाति समुदाय का ही व्यक्ति होगा। और ग्राम सभा को, ग्राम सभा को अपने सांस्कृतिक अधिकारों, ग्राम सभा को अपने सांस्कृतिक अधिकारों, भूमि अधिग्रहण, ग्राम सभा को अपने सांस्कृतिक अधिकारों, भूमि अधिग्रहण, भूमि अधिग्रहण, जनजाति परंपराओं और प्रथाओं को संरक्षित करने की शक्ति दी गई है। जनजाति परंपराओं और प्रथाओं को संरक्षित करने की शक्ति दी गई है। ग्राम इन PESA, Gram Sabha is given some specific role for land acquisition, for regulating the social cultural practices of tribal community, and for land acquisition, and for controlling the consumption of alcohol and other substances of narcotics. तो इस तरीके के जो अधिकार ग्राम सभा को दिए गए हैं, that is through पेसा। यद्यपि अभी देखिए कुछ समस्याएँ तो होती हैं कि कई राज्यों ने अलग-अलग एक्ट बना रखा है, क्योंकि पेसा और Panchayati Raj that belong to state subject.
तो कुछ लोगों ने ग्राम सभा को सेंट्रल रोल नहीं दे रखा है, कुछ लोगों ने डिस्ट्रिक्ट को रोल दे रखा है, ये थोड़ी डिस्क्रिपेंसीज तो है। लेकिन फिर भी अभी अपने झारखंड में देखा एक पत्थलगड़ी घटना हो गई थी कि पत्थलगड़ी का मतलब है कि जनजाति समुदाय के लोगों ने कहा कि हमारे इस गाँव में किसी बाहरी को आने का अधिकार नहीं होगा, चाहे नेता हो चाहे प्रशासन का कोई व्यक्ति हो। इस तरीके की घटनाएँ कई कई बार हो जाती हैं, इसलिए there may be problem, there is a problem. फिर भी अब देखेंगे कि लोकतंत्र में धीरे धीरे चीज़ें सकारात्मक दिशा में आगे बढ़ रही हैं। तो fifth schedule is an example of a how asymmetric federalism we have adopted. यदि एसिमेट्रिक फेडरलिज्म आएगा तो फिफ्थ शेड्यूल में इतनी बात तो हम नहीं कर पाएँगे, एक दो लाइन केवल लिख देंगे। अगला है सिक्स शेड्यूल में क्या प्रोविजन है। Let's see what is there in the sixth schedule in the constitution. अब देखिए जरा फिफ्थ और सिक्स का हम कंपैरिजन कर लें कि देखिए सिक्स शेड्यूल और फिर सिक्स शेड्यूल को आपको लगेगा। Fifth schedule is for scheduled area, अनुसूचित क्षेत्र, and sixth schedule is known for a tribal area. ये जनजाति क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। सिक्स शेड्यूल का मतलब है ये जनजातीय क्षेत्र है, ये अनुसूचित क्षेत्र नहीं है। तो सब नामों में अंतर है और दोनों के अंतर कारण है। It's a tribal area. Sixth schedule deals, deals with the tribal area and fifth schedule deals with the scheduled area. और जो दूसरा ध्यान में देने की बात है कि ट्राइबल एरिया का मतलब है sixth schedule is only applicable for the Assam, Meghalaya और असम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम। त्रिपुरा एंड मिजोरम। इसका सीधा सा मतलब है मेघालय में कौन सी जनजाति आती है? खासी जयंतिया।
यहाँ पे मिजोरम में Mizo Mizo Khasi Jaintia, Tripura, Assam. Assam means whenever we are reaching over Brahmaputra और त्रिपुरा, यानी चार राज्यों को रखा गया है, इसका मतलब अरुणाचल नहीं है। अरुणाचल को हमने 371 से स्पेशल स्टेटस दे रखा है और नागालैंड नहीं है क्योंकि उसके लिए 371 आर्टिकल पहले से है। मणिपुर नहीं है क्योंकि मणिपुर स्टेट एक मात्र ऐसा एक बात क्या है उसके आगे जाके ज़रूरत पड़े क्या नहीं है। फैक्चुअल चीज़ों में एरर को कम करने के लिए बहुत अच्छा तरीका माना जाता है। आप केवल ये मत पढ़िए क्या है, वो किससे किससे अलग है। हमेशा ध्यान में तो कंफ्यूजन कम से कम हमेशा रहेगा कि Nagaland is not part of six schedule, क्योंकि नागालैंड के संविधान में 371 ए अलग से ही दे दिया गया है, तो फिर उसके लिए आवश्यकता पड़ी नहीं। Why not Manipur? क्योंकि मणिपुर एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ बहुत बड़ी संख्या में आज भी हिंदू कम्युनिटी है। उतनी बड़ी संख्या में ट्राइबल कम्युनिटी मणिपुर में नहीं है जितना कि बाकी क्षेत्रों में है। वैसे मणिपुर के लिए भी आर्टिकल 371 के क्लॉज में एक स्पेशल प्रोविजन दे रखा गया है, तो जो यहाँ नहीं हो तो 371 में उनको शामिल किया गया है। तो अरुणाचल नहीं है, मणिपुर नहीं है, और कौन बचता है? नागालैंड। नागालैंड नहीं है, अरुणाचल, मणिपुर, नागालैंड, तीन नहीं है, बाकी चार स्टेट हैं। There is seven sisters in north east. अब आप देखेंगे फिफ्थ, यहाँ पे सिक्स्थ में चार स्टेट है और फिफ्थ शेड्यूल में पंद्रह सोलह स्टेट है। पहला फर्क आ गया। इसमें सिक्स शेड्यूल में केवल चार स्टेट आएँगे। आप कहेंगे क्या इसमें चार में बढ़ाया जा सकता है? तो हाँ, यहाँ तो पार्लियामेंट में, यहाँ तो संविधान संशोधन की भी आवश्यकता नहीं है। Parliament can amend the schedule with simple majority, तो उसे संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा, तो कभी भी चार को पाँच बढ़ाया जा सकता है। दूसरी बात आप देखेंगे fifth and fifth and six में जो फर्क है, तो यहाँ पे क्या है कि बहुत सारे मोर देन सिक्सटीन स्टेट्स में फिफ्थ शेड्यूल का प्रयोग होता है। यहाँ पे क्या है, चार स्टेट है। तीसरा है, यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे जो शेड्यूल ट्राइब्स हैं, लगभग जो हमारे यहाँ झारखंड में है, एमपी में है, उड़ीसा में है, they are very much mixing with the other people. और दूसरी बात है कि कहीं कहीं ये परसेंटेज के रूप में पॉपुलेशन में कम है। What is the highest percentage of scheduled tribes in state which are not part of North East? North East के अलावा किसी ऐसे राज्य का नाम बताइए जहां पर अनुसूचित जातियों जनजातियों का परसेंटेज सबसे ज्यादा हो। किस राज्य में है? एम कितना परसेंटेज है? जनजातियों की आबादी कितनी परसेंट है? 42 जनजातियों की। मतलब जन अनुसूचित जाति जनजाति दोनों है, केवल जनजाति। अच्छा, एमपी में जनजातियों की आबादी 42 परसेंट है।
उसको आप चेक कर लीजिएगा 42 is too much आप इसको, इसका मतलब है, आप देखिए, मुझे थोड़ा इसमें डाउट है, जब मैंने भी डेमोग्राफी बहुत दिन हुआ पढ़े हुए तो मुझे थोड़ा भूल रहा है, लेकिन still I remember that twenty percent से ज़्यादा शायद ही किसी स्टेट में ट्राइबल्स पॉपुलेशन जाती है। 42 अब थोड़ा सा मुझे, इसलिए मैंने कहा कॉमन सेंस का मैं अगर प्रयोग करूँ, जो पिछली हिंड साइड जो मुझे याद आ रहा है it is not more than twenty percent in any state लेकिन फिर भी हमने कहा कि बार इसको कंफर्म कर लेना, एक बार कंफर्म कर लेना। लेकिन इसका मतलब ऑलमोस्ट यहाँ पे शेड्यूल्ड ट्राइब्स का पॉपुलेशन कितनी है? ट्वेंटी परसेंट लेकिन आप इधर आएँगे population of scheduled tribes is more than eighty percent more than eighty percent Assam is a least populated according to scheduled tribes Assam में भी ये जनसंख्या का 50 परसेंट है। बाकी तो मिजोरम में 90 percent Tripura, Meghalaya 80 plus 80 plus का मतलब है 90 95 ट्राइबल्स पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा पहला। तीसरी बात आप देखेंगे, और इसीलिए आप देखेंगे, और हमारे यहाँ सिक्स शेड्यूल की जितनी ट्राइबल्स हैं, बाकी फिफ्थ शेड्यूल की जितनी ट्राइबल्स हैं they are very much mix up with main stream Hindu society यहाँ पे ऐसा नहीं है। और एक तो एक तो एग्जाम्पल ये है कि there border state हमारे यहाँ जो नॉर्थ ईस्ट है, पहले से बॉर्डरिंग स्टेट है कि बहुत सारे अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से घिरा हुआ पहला। दूसरा है they are culturally different from the rest of India तीसरा है, यहाँ पे ज़्यादातर लोगों में अपनी परंपराओं, प्रथाओं को संरक्षण करने का बहुत अधिकार है। And if you look historically historically भी ऐसा लगता है कि पूरे भारत में पहली बार अगर सेसेशनिज्म का मूवमेंट कहीं पे चला था, वो था नॉर्थ ईस्ट में फ्रॉम the Nagaland इस वजह से हमें ऐसा प्रावधान लगा कि आखिर में नॉर्थ ईस्ट में तो ऐसा माना जाता था कि there is the most difficult problem of accession of the state to India हमारे प्रिंसली स्टेट के एक्सेशन में इतनी प्रॉब्लम नहीं थी, जितनी प्रॉब्लम तो नॉर्थ ईस्ट के एक्सेशन में थी। और आप जानते हैं नागा समुदाय के लोग तो आज भी लड़ ही रहे हैं। आतंकवाद की समस्या, उग्रवाद की समस्या आज भी इन क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा है। और जोग्राफिकली कल्चरली और politically they are in fact more located on the periphery of India वो तो भारत के बिल्कुल एकदम किनारे के चीज़ों पर लटके हुए हैं। किनारे पर लटके हुए हैं। इस वजह से अब देखेंगे संविधान में हमने एक स्पेशल प्रोविज़न सिक्स शेड्यूल के रूप में किया। क्योंकि इनको इनकारपोरेट करने का और कोई तरीका हमारे पास था ही नहीं। और इसलिए अब देखेंगे इनको हमने स्पेशल प्रोविज़न दिया। ये क्यों? क्योंकि जनजातीय परंपराओं की रक्षा कर पाए। इसलिए बात रशीदुद्दीन का, अब यहाँ फिर कैसे हम कोट करेंगे? एक न एक स्कॉलर को ला देंगे। हमारे पास स्कॉलर पाँच छः आ गए तो उसी को हम एक न एक यूज़ करते रहेंगे। बस हमें खींच खांच के का नाम देना है। बस ये फंडामेंटल प्रिंसिपल है।
कैसे हम यूज करेंगे? अगला पॉइंट। अब कैसे हम इस फिलोसफर को लाएँगे या स्कॉलर्स का नाम कोट करेंगे? लिख लीजिए, रशीदुद्दीन खान का मानना सही है। Rashiduddin Khan, R A S H double E D U double D I N, Rashiduddin. Rashiduddin, according to Rashiduddin Khan, Bharat में एकता का वास्तविक अभिप्राय, if you look the view of Rashiduddin Khan, he said that unity in India means diverse, unity in diversity, unity in diversity in the line. Bharat में एकता का आशय विविधता में एकता की स्थापना है। भारत में एकता का आशय विविधता में एकता की स्थापना करना है। Unity means unity in diversity. और फिर यहाँ प्रोफेसर एमपी सिंह को भी कोट कर सकते हैं, नृजातीय संघवाद, अगला पॉइंट। और एमपी सिंह ने भी कहा है कि भारत जैसे विविधतापूर्ण समाज में, in diverse and complex society like India, Bharat जैसे विविधतापूर्ण समाज में छठी अनुसूची के माध्यम से, छठी अनुसूची के माध्यम से नृजातीय संघवाद की स्थापना करने का प्रयास किया गया। छठी अनुसूची के माध्यम से नृजातीय संघवाद की स्थापना का प्रयास किया गया। In ethnic federalism is set up in India through the sixth schedule.
Ethnic federalism is set up in India through sixth schedule. छठी अनुसूची के द्वारा नृजातीय संघवाद की स्थापना की गई। अब आप देखेंगे ये, ये, ये वास्तविक हो गया मामला किस तरीके से। अब आप कहेंगे भाई ठीक है, तो सिक्स शेड्यूल का मतलब हो गया that, that is meaning of tribal area. तो अब आप देखें कि why we have made difference scheduled area and tribal area, scheduled and tribal area. लेकिन आप कहेंगे, अगर आप ये कहेंगे कि आखिर में इसमें ऑटोनॉमी क्या है, फिर एसिमेट्रिक फेडरलिज्म क्या है, क्योंकि आप जानते हैं सिक्स शेड्यूल में चीफ मिनिस्टर रहेगा ही, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर रहेगा ही, एमएलए और एमपी तो हर राज्य में है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, राज्यसभा सदस्य है, that is symmetric federalism, capital है। लेकिन व्हाट इज ऑटोनॉमी, इनको ऑटोनॉमी क्या है? पहला, how we have preserve the autonomy of this scheduled, uh, tribal areas. तो ऑटोनॉमी कैसे हमने बनाई है? यहाँ पे हमने प्रोविजन किया है, in sixth schedule there is a provision of district council, tribal council नहीं है, यहाँ पे क्या है, जनपद परिषदें हैं या district autonomous council. There is a provision of district autonomous council in the sixth schedule. District Autonomous Council in the sixth schedule. अब देखिए डिस्ट्रिक्ट ऑटोनॉमस काउंसिल में होता क्या है, सिक्स शेड्यूल में डिस्ट्रिक्ट ऑटोनॉमस काउंसिल में क्या है, तो पहला जो ध्यान से देखने की बात है कि district autonomous council is a elected by elected body by the people. ये जनता के द्वारा निर्वाचित एक संस्था है। जनता का मतलब है ट्राइबल समुदाय के द्वारा। That is this council is elected by the tribals, elected by the people. ये जनता के द्वारा निर्वाचित होती है। This council is elected by the people, ये जनता के द्वारा निर्वाचित होती है। And number is almost thirty, तीस सदस्य होते हैं। यदि आप देखेंगे बोडो काउंसिल में there is more than thirty members. जो बोडो स्वायत्त परिषद है, that is in Assam, Bodo tribals है, तो बोडो स्वायत्त परिषद है, there is forty six members in Bodo ऑटोनॉमस काउंसिल अदरवाइज़ और जो ऑटोनॉमस काउंसिल है, उसमें थर्टी मेंबर्स हैं तो हर राज्य में ऐसी ऑटोनॉमस काउंसिल बनी हुई है। अच्छा त्रिपुरा और मिजोरम कितनी कम पॉपुलेशन है कि भाई अब पता लगा किसी किसी राज्य में पाँच डिस्ट्रिक्ट हैं, छः डिस्ट्रिक्ट हैं तो हर डिस्ट्रिक्ट में एक ऑटोनॉमस काउंसिल है। लेकिन आसाम के हर डिस्ट्रिक्ट में ऑटोनॉमस काउंसिल नहीं है, क्योंकि आसाम के लगभग आधी आबादी नॉन ट्राइबल्स है। तो that autonomous council will only function in the area where tribal communities in domination, tribal communities in majority. इस वजह से अब ये है तीस लोग इलेक्टेड होंगे। It means district autonomous council का मतलब ये समझ लीजिए, जैसे हमारी एक सांसद है, member of parliament, parliament is elected by the MP, MP is not a Madhya Pradesh, it's member of parliament. तो वैसे एमपी है, एमएलए है, उसके बाद फिर किस शब्द का प्रयोग हुआ? वैसे जनपद स्तर पर निर्वाचित संस्था काम करेगी। अगर हम शब्दों का थोड़ा हेर फेर कर दें, आजकल गवर्नेंस में एक शब्द का प्रयोग करेंगे मल्टी गवर्नेंस। आप ये देखिए, आपका, आप विषय के समझदार कैसे माने जाते हैं? शब्दावलियों के द्वारा, उलझाने से नहीं। लिखने में सिंपल हमेशा लिखना चाहिए।